हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित है। NDT and quality YouTube channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ultrasonic testing में जो आप साउंड यूज़ करते हैं, जिसको आप अल्ट्रासाउंड बोलते हैं, उसके बारे में देखने वाले हैं। तो अल्ट्रासाउंड के अलावा यहाँ पे दो टाइप के और भी साउंड होते हैं, ठीक है, जिसको एक को Audible साउंड ऐसा बोलते हैं, Audible साउंड, और दूसरा जो है वो infrasound होता है। तो ये जो साउंड के टाइप है वो हम यहाँ पे देखेंगे कि ये जो साउंड है अलग-अलग, इसमें कौन-कौन सी फ्रीक्वेंसी यूज़ होती है, मतलब कौन-कौन से मेगाहर्ट्ज़ में या फिर हर्ट्ज़ जो फ्रीक्वेंसी का यूनिट है उसमें ये फ्रीक्वेंसी कौन सी रेंज में ये तीनों, अ, जो साउंड है वो पड़ते हैं। और इसके अलावा जो हम अल्ट्रासाउंड यूज़ करते हैं उसका कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है, Audible साउंड है और infrasound है उसका भी कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है, वो भी हम ये वीडियो में देखेंगे। तो अल्ट्रासाउंड है वो जनरली यहाँ पे अगर आपका frequency greater than 20 kilo hertz होता है तब यूज़ होता है, इसका हम यूटी में यूज़ करते हैं। तो बिलो 20 किलो हर्ट्ज़ आपका फ्रीक्वेंसी है तो वो टाइम पे ये दोनों साउंड पिक्चर में आते हैं। तो यहाँ पे हम ये वीडियो में देखेंगे कि अल्ट्रासाउंड के अलावा भी ये दोनों साउंड कहाँ कहाँ पे यूज़ होते हैं। तो अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो अपने दोस्त और कलीग लोगों को शेयर करिए। इसके अलावा ज्वाइन फीचर का यूज़ करके आप हमारे चैनल का मेंबरशिप ले सकते हैं। तो मैंने बहुत सारे मेंबर एक्सक्लूसिव वीडियो बनाए हुए हैं। तो यहाँ पे मेंबर एक्सक्लूसिव वीडियो में मेनली NDT level 2 के वीडियो है, उसके अलावा एडवांस NDT के भी मैंने वीडियो बनाए हैं। और एडवांस NDT के अलावा कोड और स्टैंडर्ड के भी वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो अलग-अलग कोड है, जैसे ASME है, AWS है, उसके एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया और उसमें NDT कैसे करना है उसके भी वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो ये सब वीडियो का एक्सेस लेने के लिए आप ज्वाइन फीचर का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे खाली 89 रुपीज़ से आप ये ज्वाइन फीचर का यूज़ करके मेंबरशिप ले सकते हैं। तो यहाँ पे साउंड का क्लासिफिकेशन देख लेते हैं कि कौन-कौन से टाइप के साउंड होते हैं। स्पेशली यहाँ पे हम फ्रीक्वेंसी के हिसाब से देखेंगे। तो sound waves are divided into three categories that are different well, different frequency ranges. तो फ्रीक्वेंसी रेंजेस के हिसाब से यहाँ पे तीन कैटेगरी दी गई है। सबसे पहला है Audible साउंड, दूसरा है Infrasonic साउंड और तीसरा है ultrasonic waves. ठीक है, वेव्स या आप साउंड बोल लीजिए, मतलब Audible waves, Infrasonic waves और ultrasonic waves. तो ये तीन कैटेगरी में sound waves जो है उसको कैटेगराइज किया गया है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहला इसमें infrasound दिया गया है। अगर आपका फ्रीक्वेंसी जो है वो 20 हर्ट्ज से कम है, below 20 hertz, then it is called infrasound, ठीक है। और यहाँ पे आप वेव देख सकते हैं। वेव में यहाँ पे आपको वेव लेंथ ढूंढना है तो ये जो डिस्टेंस है यहाँ से लेके ये डिस्टेंस, ये आपका वेव लेंथ बोला जाता है, इसको लैम्बडा करके आप बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ से ये जो ये पूरा कंप्लीट जो है इसको साइकिल बोला जाता है। तो ये जो साइकिल कंप्लीट करने के लिए टाइम लगता है उसको पीरियड बोला जाता है, ठीक है। ये ultrasonic का एकदम बेसिक्स है। तो हमारा यूटी का जो पूरा सिलेबस है, ठीक है, लेवल टू का, जो आप मेंबरशिप लेते हो तो उसमें ये सब टॉपिक जो है वो कवर हो जाते हैं। दूसरा जो है हमारा Audible फ्रीक्वेंसीज, Audible waves है, जो 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज आपका फ्रीक्वेंसी है, तो वो रेंज है वो आपका Audible फ्रीक्वेंसी का रेंज है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी यहाँ पे ज़्यादा है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगा मतलब फ्रीक्वेंसी यहाँ पे ज़्यादा है इसकी कंपेयर में। यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी है आपका infrasound, उससे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी Audible साउंड में होगा। तो यहाँ पे वेवलेंथ जो है लैम्बडा वो कम हो जाएगा, मतलब दोनों वेव के बीच का डिस्टेंस यहाँ से लेके ये आप देख सकते हैं ये कम है, ठीक है। और तीसरा जो हमारा है ultrasound, जैसे मैंने बताया ओवर ट्वेंटी किलो हर्ट्ज आपका फ्रीक्वेंसी है तो वो ultrasound बोला जाता है, ultrasonic waves आप इसको बोलते हैं। तो इसमें फ्रीक्वेंसी और ज़्यादा है, ठीक है। तो ये फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो इसमें वेवलेंथ और कम हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीन टाइप का वेव्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। फ्रीक्वेंसी के हिसाब से हमने यहाँ पे ये क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अगर फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से नीचे है तो infrasound है, 20 से 20 किलो हर्ट्ज के बीच में है तो Audible फ्रीक्वेंसी है, और 20 किलो हर्ट्ज के ऊपर है तो ultrasound है, ठीक है। अभी यहाँ पे infrasound है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे एलिफेंट ड्रॉ किया है। एलिफेंट मतलब कि ये जो फ्रीक्वेंसी है वो एलिफेंट वगैरह सब एनिमल होते हैं वो सुन सकते हैं, ठीक है। मतलब बिलो ट्वेंटी हर्ट्ज वाला जो साउंड है वो आम आदमी मतलब हम और आप नहीं सुन पाएंगे। इसके लिए एनिमल जो रहते हैं वो ये फ्रीक्वेंसी भी सुन सकते हैं। ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्स जो फ्रीक्वेंसी है, जो Audible sound waves हम बोलते हैं, वो आम आदमी सुन सकता है। ठीक है, मतलब ये हमारे लिए Audible रेंज है। और ट्वेंटी हर्ट्स ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्स के ऊपर, मतलब ग्रेटर देन ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्स, ये जो फ्रीक्वेंसी है हम ultrasound में यूज़ करते हैं और ये जनरली हम नहीं सुन पाएंगे। ठीक है, और ये जो फ्रीक्वेंसी है बैट्स वगैरह है वो सुन सकते हैं। अभी देखिए, सबसे पहले यहाँ पे Audible साउंड देखते हैं, जिसका फ्रीक्वेंसी रेंज कितना है, twenty hertz to twenty thousand hertz. तो audible waves are waves that lie within the range of sensitivity of a human ear. ठीक है, मतलब आप अपने कानों से सुन सकते हैं। Audible वेव्स का जो फ्रीक्वेंसी है उतने फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेशन होगा तो आप अपने कानों से सुन सकते हैं। They can be generated in a variety of ways such as by musical musical instrument, human vocal cords and loud speaker. ठीक है, तो इंस्ट्रूमेंट में या लाउड स्पीकर में या हम और आप बोलते हैं और आपको जो सुनाई देता है, ये सब Audible रेंज में होता है। मतलब कि ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज के ये फ्रीक्वेंसी में रहता है। तो इन फ्रीक्वेंसी में जो भी आवाज़ आएगा वो आप अपने कानों से सुन सकते हैं। Audible range is from twenty hertz and twenty thousand hertz, तो इसके बीच का आपका रेंज रहेगा। दूसरा है Infrasonic वेव्स, जिसका फ्रीक्वेंसी लेस देन ट्वेंटी हर्ट्ज है, जो जनरली हम आम आदमी है वो नहीं सुन पाएगा। तो waves of frequency less than twenty hertz are known as infrasonic waves. Elephants can use infrasonic waves to communicate with each other. ठीक है, तो एलिफेंट है, दो एलिफेंट कम्युनिकेशन करना चाहते हैं तो ये जो फ्रीक्वेंसी यूज़ करते हैं वो ट्वेंटी हर्ट्ज से नीचे होती है, तो वो एक दूसरे से कम्युनिकेट कर पाते हैं। Even when separated by many kilometres. ठीक है, ये आप देख सकते हैं मैनी किलोमीटर्स मतलब बहुत दूर होते हैं तो भी ये आराम से कम्युनिकेशन कर पाते हैं। इसका रीज़न ये है कि इसमें देखिए फ्रीक्वेंसी बहुत कम है। ठीक है, फ्रीक्वेंसी कम है मतलब इसका लैम्बडा मतलब वेवलेंथ है वो ज़्यादा रहेगा। ठीक है ना, वेवलेंथ ज़्यादा रहेगा तो मतलब वेव है आसानी से दूर जा पाएगा, उसका एनर्जी लॉन्ग डिस्टेंस होगा तो भी उसका एनर्जी है बचा रहेगा। आप देख सकते हैं इसका वेवलेंथ है ज़्यादा है। ठीक है, इसका जो वेवलेंथ होगा वो ज़्यादा होगा। ये हमारा infrasound है। तो Infrasonic साउंड या infrasound है उसमें वेवलेंथ ज़्यादा रहेगा तो वो लॉन्ग डिस्टेंस कवर करेगा। और जैसे ये एलिफेंट है वो लॉन्ग डिस्टेंस पे भी होते हैं तो भी इससे कम्युनिकेट कर पाते हैं, क्योंकि ये लॉन्ग डिस्टेंस पे ट्रैवल करते हैं ये waves.
Infrasonic waves are produced by large vibrating bodies. These waves are not audible to human ear. ठीक है, तो लार्ज वाइब्रेटिंग बॉडीज होगा उसमें से ये प्रोड्यूस होते हैं और ह्यूमन ईयर मतलब हम और आप ये नहीं सुन पाएंगे। For example, infrasonic waves are produced by the vibration of earth surface during the earthquake. ठीक है, तो अर्थक्वेक के दौरान जो वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है वो एक टाइप का Infrasonic waves है। Some animals like elephant, rhinoceros and whales etcetera are produce infrasonic waves. ठीक है, तो ये कुछ एनिमल्स है, वेल्स है, राइनोसोर्स है, एलिफेंट, ये सब आपका Infrasonic waves है उससे कम्युनिकेट कर पाते हैं। This frequency range is utilise for monitoring earthquake, charting rock and petroleum formation below the earth. ठीक है, तो जैसे अर्थक्वेक मॉनिटरिंग करना है, रॉक चार्टिंग करना है, या जो हमारा अर्थ है उसके नीचे पेट्रोलियम फॉर्मेशन है कि नहीं, मतलब पेट्रोलियम है कि नहीं वो चेक करना है, तो ये अलग-अलग वर्क के लिए ये Infrasonic वेव है वो यूज़ किया जाता है। In ballistocardiography and seismocardiography to study the mechanics of the heart. ठीक है, तो डॉक्टर लोग है वो ये बैलिस्टोकार्डियोग्राफी या सिस्मोकार्डियोग्राफी जो हमारे हार्ट के लिए एक टाइप का हार्ट का जो ऑपरेशन होता है उसको स्टडी करने के लिए ये सिस्टम है, तो इसके लिए भी ये Infrasonic वेव यूज़ किया जाता है। उसके बाद है ultrasonic waves. तो ultrasonic वेव जो है वो हम यूटी करने के लिए यूज़ करते हैं। तो ultrasonic waves है frequencies above the audible range, मतलब ग्रेटर देन 20,000 हर्ट्ज। हमारा Audible रेंज जो है वो twenty to twenty, twenty thousand hertz है, तो उसके अबोव मतलब उसके भी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है तो वो ultrasonic वेव में आएगा। Ultrasonic sound emit it's easily heard by dogs, although humans can not detect it at all. Ultrasonic wave also use in medical imaging. ठीक है, तो डॉग्स जो रहते हैं वो ultrasonic वेव से ultrasonic साउंड वो भी सुन सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा बैट्स है वो भी ये ultrasonic साउंड से कम्युनिकेट कर पाते हैं। और यूटी के अलावा मेडिकल फील्ड में भी इसका यूज़ होता है। ठीक है, आपने जो प्रेग्नेंट लेडी वगैरह रहते हैं तो उनका मेडिकल इमेजिंग करना है, बच्चे का जो अंदर डेवलपमेंट हुआ है कि नहीं कोख में, वो देखने के लिए भी ये ultrasonic वेव का यूज़ होता है। तो सोनोग्राफी जो आप बोलते हैं उसमें ultrasonic वेव का ही यूज़ होता है। तो यूटी जो हमारा मेथड है वो जनरली सबसे पहले जो हिस्ट्री में आप देखोगे तो यूटी जो है वो सबसे पहले मेडिकल फील्ड में डेवलप हुआ था, उसके बाद हम इंडस्ट्रियल फील्ड में इसके लेके आए थे।
Bats can produce and detect these waves. The ultrasonic wave produced by the bats on reflection from the obstacles like building guide them to remain away from the obstacles during the night. ठीक है, तो यहाँ पे ultrasonic waves जो है ना वो बैट्स जो रहते हैं, ठीक है, चमगादड़ जिसको आप हिंदी में बोलते हैं, वो क्या होते हैं, ये ultrasonic वेव को डिटेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो जो भी ultrasonic वेव बिल्डिंग वगैरह सब ऑब्स्टेकल होते हैं वहाँ से टकरा के वापस आए तो उनको वो भांप लेते हैं और आपको मतलब बैट्स को पता चल जाएगा कि उधर कोई रिफ्लेक्शन आया, मतलब उधर कोई बिल्डिंग है या कुछ स्ट्रक्चर है, तो उधर वो लोग नहीं जाएंगे। ठीक है, तो मतलब ये जो बैट्स रहते हैं वो रिफ्लेक्शन जहाँ से होगा, जहाँ पे ऑब्स्टेकल होगा उससे बच पाएंगे। Bats also catch the prey, मतलब animal that is hunted and killed by another for food. ठीक है, during night with the help of ultrasonic waves. ठीक है, मतलब कि कोई शिकारी आया होगा, मतलब कोई बैट्स का शिकार करने के लिए आया है तो उसको बैट्स को पता चल जाएगा कि इधर कोई शिकारी है। क्यों? क्योंकि वहाँ से ultrasonic वेव है वो टकरा के वापस आएंगे, रिफ्लेक्ट होके वापस आएंगे। Ultrasonic waves produced by the bats spread out. These waves after reflecting from a prey, say an insect, uh, insect reach the bat. मतलब कि जहाँ पे वेव्स जो है वो स्प्रेड आउट होते हैं, बैट्स, बैट्स से वहाँ से स्प्रेड होते हैं, और जहाँ पे भी ये प्रे है मतलब शिकारी वगैरह कोई भी दूसरा जानवर है उधर से रिफ्लेक्ट होके वापस आते हैं, तो बैट्स को पता चल जाएगा कि यहाँ पे कोई शिकारी है। ठीक है, तो इस तरह से ये हमारे यूटी के फील्ड के अलावा भी मेडिकल फील्ड है या ये बैट्स वगैरह सब, डॉग्स है, ये सब भी इसमें कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये तीन टाइप के यहाँ पे वेव्स होते हैं जो मैंने यहाँ पे डिटेल में समझाया है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया होगा कि कौन-कौन से टाइप के sound waves होते हैं और उसके क्या-क्या यूज़ होते हैं और कौन-कौन एनिमल इसका यूज़ करता है। तो अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Okay, thank you.